1-1-2014 को स्टॉक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टॉक प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब स्टॉक प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 को स्टॉक प्राइस थी 1-1-2020 को स्टॉक प्राइस थी 23 मार्च 2020 को जब Nifty lowest point पर था तब स्टॉक प्राइस थी और करन्ट प्राइस है 1-1-2014 के दिन 1 लाग रुपए दोनों स्टॉक मां इंवेस्ट किये 6 साल बाद इस इंवेस्टमेंट की वेल्यू हो गई मार्च 2020 में इंवेस्टमेंट की वेल्यू हो गई और करन्ट वेल्यू है यही एक लाग रुपए की अगर हमने एट परसेंट की वेल्यू है इंट्रेस से फिक्स डिपोजिट की होती तो आज उसकी वेल्यू हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया दोनों स्टॉक्स ने कितने परसंटेज का रिटन दिया विनार है आज अगर किसी को एक लाग रुपए इंवेस्ट करने है तो वो क्या करें? दोनों में से किसी स्टॉक में इंवेस्ट करें, Nifty 50 स्टॉक्स में इंवेस्ट करें या FD में करें दोनों शेर के और Nifty के एन्यूलाइज रिटन परसंटेज हमने देखें वही रिटन परसंटेज अगर बविश में भी continue होंगे तो एक साल के बाद क्या होगा? आए देखते हैं आए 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 परसंट आए ढ़िए बविए रिटन परसंटेज वे टाए बढ़िए उन्यू आए अगर आए परसंटेजम परसंटेजम झाल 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 Thank you